ओके सो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बेसिकली बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ पढ़ रहे हैं, वो है covariance matrix. आप लोग ये सोच रहे होंगे कि हम वेरिएंस को क्यों पढ़ रहे हैं, हम covariance matrix को क्यों पढ़ रहे हैं, हम ये चीज़ें क्यों पढ़ रहे हैं। जिस वक्त हम एंड पे जाएंगे ना, PCA की कोडिंग कर रहे होंगे, मैं आपको पहले मैनुअल कोडिंग दिखाऊंगा, तो आपको ये सब चीज़ें समझ आ जाएंगी कि ये इसके पढ़ने का मकसद क्या है और ये किस लिए पढ़ाई जा रही है, ठीक है। तो अभी हम covariance matrix से स्टार्ट करते हैं। सपोज हमारे पास दो है, एक है x1 और एक है x2। आपको इसे अज्यूम कर लें कि हमारे पास ये इधर x1 हो गया और ये इधर x2 हो गया, इसको आप ऐसे समझ लें, ठीक हो गया। अब ये मेरे पास एक मैट्रिक्स है, ठीक है। तो मैट्रिक्स का आप देखें ना, यहाँ पे पहले हम क्या करेंगे, इसको और इसको देखेंगे, x1 और x1 को। तो हम सिंपली यहाँ पे क्या लिखेंगे, मैं पेन का साइज छोटा कर लेता हूँ, हम लिखेंगे जी covariance of x1 comma x1, ठीक है। क्यों? क्योंकि आप देखिए इसके रो और कॉलम में, ओ, ये मैंने x2 लिख दिया है, ये x1 है, ठीक है। Covariance of x1 by x1। अब इसकी बारी है, अब यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे क्या आएगा, covariance of x1 comma x2, ठीक है। अब अगर यहाँ पे देखें तो आएगा covariance of x2 comma x1, और अगर आप यहाँ पे चेक करें तो हमारे पास क्या आएगा, covariance of x2 by x2, ठीक है, आएगा x2 by x2। अब अगर आपको याद हो, मैंने आपको लास्ट लेक्चर में कोरिलेशन और कोवेरियंस की बात की थी। देखिए कोवेरियंस या कोरिलेशन जो होता है ये हमेशा दो डिफरेंट वेरिएबल्स के दरमियान आपको उसका कोरिलेशन बताता है कि आया वो पॉजिटिवली कोरिलेटेड है या नेगेटिवली कोरिलेटेड है, ठीक है। कोवेरियंस या कोरिलेशन कभी भी आपको सेम वेरिएबल के दरमियान बताता ही नहीं है। सेम वेरिएबल के दरमियान कोरिलेशन चेक करने की कोई लॉजिक ही नहीं बनती। मतलब आप हमेशा ये देखते हैं कि एक वेरिएबल दूसरे वेरिएबल से पॉजिटिवली कोरिलेटेड है या नेगेटिवली कोरिलेटेड है, यानी कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है या इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। एक वेरिएबल को अपने वेरिएबल के साथ चेक करना इलॉजिकल है। तो यहाँ पे हम इसके बजाय हम ये नहीं लिखेंगे, ये चीज़ इस हम इस तरह नहीं लिखेंगे यहाँ पे, ये मैं आपको शुरू में लिखा है ताकि आपको समझ आए कि ये यहाँ पे हम इसके बजाय लिखेंगे वेरिएंस ऑफ एक्स वन, ठीक हो गया। यहाँ पे covariance matrix में इस जगह पे वेरिएंस ऑफ एक्स वन, क्यों? क्योंकि यहाँ पे C covariance x one of x one था, तो उसको हम चेंज करके लिखेंगे वेरिएंस ऑफ एक्स वन। इसी तरह हम यहाँ पर भी ये रिमूव करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे वेरिएंस ऑफ एक्स टू, ठीक है। हमारा जो टू बाय टू क्रॉस का covariance matrix बनेगा वो ये होगा। और covariance matrix में देखें यहाँ पे हमारे पास डायगोनल में हमेशा वेरिएंस होते हैं और जो डायगोनल के अलावा जो एलिमेंट्स होते हैं जैसे ये हो गया और ये हो गया, ये हमें कोवेरिएंस बता रहे होते हैं, ठीक है। अब हम थ्री बाय थ्री का देखेंगे तो उससे आपको और बात समझ आएगी। ओके, सो ये अब आपके पास एक थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स का, मैं इसको यहाँ पे ऐसे लाइन बना लेता हूँ ताकि मिक्स ना हो, ठीक हो गया। आपको याद है डायगोनल में हम क्या करते हैं, हम वेरिएंस लिखते हैं, तो मैं लिखता हूँ वेरिएंस ऑफ एक्स। यहाँ पे मेरे पास चूंकि थ्री फीचर्स है ना, एक्स वाई जी, तो यहाँ पे variance of Y and variance of Z, ठीक हो गया। यहाँ पे वेरिएंस आ गई है हमारे पास। अब यहाँ पे हमारे पास क्या है, कोवेरिएंस ऑफ आप खुद फाइंड कर सकते हैं, एक्स बाय वाई, मैं लिखूंगा कॉमा एक्स बाय वाई, और यहाँ पे लिखूंगा covariance of X by Z, और यहाँ पे मैं लिखूंगा covariance of Y comma X, और यहाँ पे मैं लिखूंगा covariance of Y comma Z, और यहाँ पे लिखूंगा covariance of Z comma X, और यहाँ पे मैं लिखूंगा covariance of Z comma Y, ठीक हो गया। ये हमारे पास covariance matrix three cross three का बन गया। अब इसका मतलब क्या है, ये जो डायगोनल है ना, मैं कलर थोड़ा चेंज कर लेता हूँ। ये जो डायगोनल होता है ये हमें बताता है कि हमारा डेटा तीनों एक्सिस पे कितना स्प्रेड हो रहा है, मतलब एक्स एक्सिस में कितना स्प्रेड है, वो वाली बात जो मैं आपको शुरू से समझा रहा हूँ कि डेटा कितना स्प्रेड है। ये डेटा पॉइंट्स है मिसाल तौर पे dot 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 dot, अब ये कितना स्प्रेड है ये वेरिएंस बता रहा है, ठीक है। मिसाल तौर पे अगर ये एक्स है ये वाला पॉइंट, तो ये हमें बता रहा है कि आपका डेटा कितना स्प्रेड है एक्स एक्सिस पे। फिर ये बता रहा है कि आपका वाई एक्सिस पे कितना स्प्रेड है, ये बता रहा है कि आपका जेड एक्सिस पे कितना स्प्रेड है, ठीक हो गया। ये आपको ये बता रहा है। अच्छा, और दूसरी बात, ये आपको क्या बता रहे हैं जो आपके इधर डायगोनल में ये चीज, इस पे आप फोकस करें।
इस पे आप फोकस करें और इस पे अब आप फोकस करें। ये देखिए बिल्कुल सिमेट्रिक होता है ये दोनों। ये आपका बताता है कि आपके डेटा का ट्रेंड किस तरह है, मतलब एक के बढ़ने से दूसरा बढ़ रहा है या एक के बढ़ने से दूसरा कम हो रहा है, ठीक है। ये आपको ये बताएगा, ये हो गया, ये हो गया, ये बताएगा कि एक्स के बढ़ने से वाई बढ़ रहा है, यानी एक्स के बढ़ने से जेड पे क्या असर आ रहा है। तो ये हम बेसिकली आइडिया होता है covariance matrix का। आई होप सो आपको covariance matrix समझ आ गया होगा। अब covariance matrix के बाद हमने एक टॉपिक पढ़ना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, that is eigen values and eigen vectors. Eigen values and eigen vectors, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपने इसको बहुत अच्छे से समझना है। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।